इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Bliss Wellness Lung Detox Veg Tablet यह आपके फेफड़ों के स्वास्थ्य का समर्थन करने के लिए करक्यूमिन, वसाका, स्टिंगिंग बिछुआ, चुकंदर, अदरक और अर्जुन के साथ तैयार आहार पूरक है। इसके एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण फेफड़ों के कायाकल्प को बढ़ावा देते हैं और प्रतिरक्षा में सुधार करते हैं। ये फेफड़ों को साफ करने और उसमें से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में भी मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, यह आपके फेफड़ों के स्वास्थ्य का समर्थन करने के लिए आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों के साथ तैयार किया गया आहार पूरक है। दो, इसके एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण फेफड़ों के कायाकल्प को बढ़ावा देते हैं और प्रतिरक्षा में सुधार करते हैं। तीन, ये फेफड़ों को साफ करने और उसमें से विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में भी मदद करता है। चार, हल्दी में मौजूद करक्यूमिन फेफड़ों को स्वाभाविक रूप से साफ करने में मदद करता है और शरीर के विषहरण में मदद करता है, जो आगे चलकर प्रतिरक्षा को मजबूत करने में मदद करता है। पाँच, वासाका खांसी को दबाने, कफ को ढीला करने, ब्रोंकियल स्राव को पतला करने और सुस्त फेफड़ों के कार्य में सुधार करने में सहायता करता है। छह, अदरक फेफड़ों की क्षति को कम कर सकता है और फेफड़ों को सूजन के कारण होने वाले नुकसान से बचा सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।